मेरे साथ ही AICC के प्रवक्ता वरित पूनिया जी और हमारे बहुत ही सीनियर रीडर है अतर सिंग सैनी जी पिछड़ा वर्क से मैं सबसे पहले तो मैं जो बिहार की सरकार ने जो जाती जन्गन्ना कल अमारे रास्पिता महत्मा गांदी के जन्म दिवस पे और लाल भादू शास्ति जिनका नारा जय जवान जय किसान का था उस दिन जो है जाती जन्गन्ना उजागर करी जिससे की देश की राजनितिक दिशा और लोगों को यह पता लगेगा कि हमारे देश की ऐसी पॉपुलेशन भी है जिसको किसी भी प्रकार से दर किनार नहीं किया जा सकते चे वो राजनितिक गरूप से हो चे आर्थिक गरूप से हो चे वो समाजिक गरूप से हो पहली जातरी जन जन गरना हुई थी उस ताइम बावन परसंट अबादी जो है वो दर्शाई गई थी उसके बाद उननीज सो एक तालिस में हुई जिसको स्वार्जेंग नहीं किया गया 2011 में का सेंसेस हुआ जिसके बारे में रहूल गांदी जी ने मलक अजन खड़गे जी ने और अनेक मंचों से कई लोगों ने ये कई बार इस बात के लिए दबाव डाला गया कि आप उसको उजागर करें लेकिन भाजपा पता नहीं किस बात से डर रही है कि 2011 की जाते जनगर्णा को जाकर ने कर रहे हैं अभी जो जाते जनगर्णा होई है उसमें अगर आप देखेंगे कि जो पिछला वरक की अबादी है वो 63 परसंट दर्शाई गई है यनि करीबन 11 परसंट का जंप है अबादी के अंदर और जो हमारे जो आरसस के बंदू है इन्होंने अनेकों पी आईल दोवारा आई कोट में सुप्रीम कोट में जो जाती जनगर्णा बिहार की गोवर्मेंट कर रही थी उसको रोकने में कोग कमे नहीं छोटी थी एक बार उनको स्टे भी मिल गया था लेकिन आई कोट ने उस स्टे को अटाया सुप्रीम कोट ने भी उसको बदस्तूर जो है उसी तरीके से अपनी राय रखी कि देश के अंदर जब तक जाती जनगर्णा नहीं होगी डाटा नहीं होगा तो काम चल नहीं सकता है आपने देखा होगा कि बहुत सारी पर्टिशन जो हैं पंचैती राज के अंदर आई कोट ने सुप्रीम कोट ने ओबी सी की जो है आरक्षंड पर जो है रोक लगा दी कुछ अगे भी डाटा दो तो डाटा नहीं जब तक डाटा नहीं होगा अभी जो त्रेसर परसंट जो पॉपुलेशन है ये करीमन दो सो पंद्रा जाती हैं कई कम से कम एक सो तेरा जाती है ऐसी है जिनकी अबादी जीरो पॉइंट से नीचे है तो उनके बारे में उनके बारे में कौन सोचेगा अनिकों जो योजनाय हैं जो बिनानी हैं हमने चाह वो हमारे स्रूल कास्ट के भाई हो चाह हमारे ओबीसी के भाई हो इवन जो एडेवलोस के लोग है उनका भी तो सर्वेक्शन हुआ है इसमें क्यों के विल ओबीसी का थोड़ न हुआ है उसमें जो गरीब लोग है उनको फायदा मिलेगा इस बिहार के अंदर उनके लिए पॉलसीज बनेंगी हाउसिंग पॉलसीज है किसके पास कच्चा मकान है किसके पास मोटर साइगर किसके पास पक्का मकान है किसके पास कार है किसके पास के आर्थिक स्थिति किसके कैसी है राजिनी रूप से कौन कितना प्रभावशाली है शेशनी रूप से क्या व्यवस्ता है जिन जातियों की और समाजिक रूप से कितना दबाय जा रहा है बहुत सारी ऐसे हमारे पिश्रावरक के लोग हो और इवन शिरूल कास मे ऐसे अबादी हैं, जो विधायक MLA नी बन सकते तो उनको जो है, सरकार के पास जब डाटा होगा, किसी को MLC बना सकते हैं, किसी को राज सभा में ले आ सकते हैं, और जो आखड़े जो पेश किये हैं, बिहार ने, उससे जो है भाजपा, गवराट में आगी है, और प्रधा मंतरी कहते हैं, इससे जो है, समाजिक विवस्ता बिगड़ेगी, और कॉंगरश जो है, जातिगत, बाते करके, एक पाप कर रही है, अभी ब्यान दिया, कल ब्यान दिया है, अनोंने, पाप कर दिया, पाप है क्या, इससे बड़ा पुन्य क्या हो सकता है, इससे बड़ा पुन्य क्या हो सकता है, कि आप आथ ही रूख से जो कमजोर लोग हैं, उनको आप उनके बारे में आप पता कर रहे हैं, उनकी व्यवस्ता क्या है, उनको आप क्या कौन सी OBC का अलग डिपार्टम्न बनाने के बारे में, जो हमारा, जो हमारा हुआ था AICC का वहां पर बकाइदा इस बात के बारे में जो है ये बकाइदा ये कहा गया था कि हम लोग जो है OBC का अलग डेपार्टन बनाएंगे ताकि उनके लिए योजनाया बन सकें इवन जो है जो मलिक राजन खड़गे जी ने एक चठी भी लिखी थी प्रधानमंतरी मोदी जी को 16 अपरेल 2023 को कि आप का सेंसेस करवाएं जिससे की डाटा हमें मिल सके हम कई राजसरकार जैसे आपका 36 गड़ है जारखंड है वहाँ पर जो आरक्षन 14 परसंट है वो 27 परसंट के लिए बिल भेजा हुआ है गवर्णर के पास 6 महने से बिल को लिए बैठे हैं क्यों लिए बैठे हुए इसके बारे में भारती जंता पार्टी या रास्पती जी के पास जो है या परदान मंतरी जी या गरह मंतरी जी बोलें उनको कि बिल लिए को बैठे है या फिर उनकी जो सोच पिशड़ा पर रोदी है और 16 अप्रेल 2023 को परदान मंतरी जी ने न हमारे रहूल गांदी जी ने परदान मंतरी को चैराज किया था कि आप जो है कास सेंसेस 2011 में जो हुआ था उसको पब्लिक करें ताकि जो पचास परसंट का जो कैप लगा रखा है उससे ज्यादा जा सकें दिए वैसे तो इंदरा गांदी इंदरा सानी जो को एक जजमन आई तो उसमें पचास परसंट को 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 क्रॉस नहीं कर सकते थे लेकिन एक पांच बेंच की जज ने एडेवलोएस को 10 परसंट रिजर्वेशन के लिए जो है इजाद दे दी तो जम तो वैसी कर गे 50 परसंट को 60 परसंट बैसी हो गया जिन पर देशों में फिफ्टी परसंट के कैप था वान, तेन परसंट जब एडबलो उसके दिया, तो सिक्स्टी परसंट तो होई गया, फिर वो इंदरा सानिक के जो जज्जमेंट है उसको तो अरूल कर दिया ना, तो अब जो है, अगर आरक्षन वहाँ बढ़ाया जा रहा है, तो उसको रोका क्यों जा रहा है, इसका जवाब भारती जन्ता पार्टी दे, आप देखेंगे, अभी जो है, हमारे जो केंज शासेश्ट, जो हमारे राज्य हैं, जो जहां भाजपा है, उनको चातरवरती नहीं जारी, और आपका जो बी एच्छू है, उसमें OBC के फंड से एक भी छातरावास त्यार नहीं किया गया, बनारस हिंदू उनिवस्टिम एक भी छातरावास नहीं त्यार किया गया, जहां OBC को ठहरने की कोई जुरत हो, राउल गान्दी जी ने कहा था, तीन हमारे सचीव हैं, आपको मैं बताना चाहूँगा, सेंटरल उनिवस्टिमें, चोवारी सेंटरल उनिवस्टिमें हैं, उनमें केवल नौ प्रफेसर्स हैं, केवल नौ प्रफेसर्स हैं। जुडीशनी में हमारी भागे जारी मात चार परसंट है। एशोशेट प्रफेसर्स दो परसंट हैं। शैसनिक तौर पे उसका कारण यह क्रीमी ले लगा दिया। और क्रीमी ले लगा दिया कितना आठ लाक। अब आज के जमाने में आठ लाक। इस यूग के अंदर जहां पर इतनी महिंगाई हो रही है। और यह कहते हैं पर कैप्टा इनकम हमारी बढ़ रही है। तो आठ लाक का कैप तो बहुत ही कम है। इसको कम से कम 14-15-16 लाक होना चाहिए। ताकि हमारे लोगों को क्या होता है कि हमारी सीट बढ़ती नहीं उसमें जर्नल कर्टेगरी के लोगों को उसा देते हैं। चाहिए प्रफेसरों उनिवस्टी में चाहिए आपके और नीट परीक्षा में तो आज तक OBC का अरक्षन ही लागू नहीं किया। तो कमाल की बात आई है। जो 63% जिसकी अबादी है जिसकी अभी तो बिहार की आई है अगर पूरे देश की होगी तो हो सकता है वहां पर जैसे पहले हम कहते थे 22% थी हो सकता है कि वहां पर भी हमारी 88% हो जाए 69% हो जाए 59% हो सकती है। तो क्या हम लोग जो हैं OBC का राष्टी चेर्मन होने के नाथे मैं बारती जन्ता पार्टी से पूछना चाहता हूं कि जो बाजपा शासित राज्येवां पिछरी जातियों को चातर वर्ति क्यों नहीं मिलती। इसका जवाब दे भारती जन्ता पार्टी के लोग के जो मुख्य मंतरी हैं। और देखिये राजे पिशड़ा वर्ग, आयोग के पांच सद्यत्यों की नुक्ति इन्हों ने, नुक्तिया पूरी आज तक नी करी हैं, अब तक केवड एक अध्यक्ष है और एक सद्यत्य हैं, केवल दो नुक्त। लोग नुक्त की हैं। तो राज्य पिशड़ा वर्ग आयोग है, जिसमें पांच सद्यस्टों की नुक्तिया अठारा मेने से अब तक लंबत पड़ी हुई है, अरे जब आपका राश्ट्रे पिशड़ा वर्ग आयोग, उसको ही आप पूरानी कर रहें, मोदी जी कहते हैं, मैं OBC हूँ, तेली दिलवाएं, चात्रों को चात्ावर्ति दिलवाएं, हमारी पार्टी ने, जो अभी हमारा अदिवेशन हुआ था, राइपुर के अंदर, वहाँ ए फैंस्ला लिया और फैंस्या आमने, कि अगर महिला अरक्षन अगर हम लेके आएंगे 2024 में अगर हमारी सरकार बनती है तो हम जो है जात्य जनगर्न हम करवाएंगे कास सेंसर्स पूरे देश में करवाएंगे ये बात कॉंगर्स पार्टी ने जब भारत जोड़ो यातरा के अंदर राउल गांदी जी जब लोगों जो उनकी जो जिस राज्य में SCST OBC मायनेटी नहीं है वहां हमारी सरकार सत्ता में नहीं है आपका यूपी लगा लिजिए चैए उडिसा लगा जिए बहुत सार राज्य में आपको बता सकता हूँ 2010 के अंदर हमारा महला अरक्षन बिल रास्वा में तो पास हो गया था लेकिन रास इसमें लोग्सवा में क्यों नहीं हो पाया क्योंकि हमने SCST OBC मायनेटी जो महलाई थी उनको 33 परशंट आरक्षन देने का प्रवधान नहीं किया था जिसकी बज़े से जो नेता थे हमारे यूपिय के जो पार्टनर्स थे चै़ वो DMK थी चै़ वो RJD थी चै़ समाजवाधी पार्टी थी उन्हों के नहीं नहीं थी अवरना तो राहूल गांदी जी का सपना सोनिया गांदी जी पूरा करना चाहती थी रास अभाम हम पास ही को करते अब जो ये, इसके लावा जो है, मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने ये भी फैंसल दिया था, कि हम Indian Judicial Service लेके आएंगे, जैसे UPSC की तरज के उपर, Indian Judicial Service लेके आएंगे जिसमें एक्जाइम होंगे और एक्जाइम के अंदर जैसे UPC में एक्जाइम होते हैं Judicial Services के एक्जाइम होंगे और उनमें से जो पास होंगे उसको जो Collegium Systems में आप नहीं करेंगे Collegium Systems जो उनमें से SC, ST, OBC माइनटी के लिए Reservation करेंगे उसमें से जो Collegium System जिसको सिलेक्ट करेगा उजज बन जाएगा तो हमारे जो पिशरवर के लोग हैं, SC, ST, OBC लोग हैं उनको जो है मोकाय मिलेगा Judiciary में आने का आपके अन जगे आने का Higher Education में हमें आरक्षन देने की अमने बात करी है हम कल जो है मैं आपको बताना चाहूँगा Congress Committee ने Working Committee ने Resurrection Hyderabad में 16 स्थमद 2023 को ये बात कह दी थी कि सबसे ज़्यादा कारण है 14 करोड जो देश के सबसे गरीब लोग है उनको जो है आज तक राषन नहीं दिया गया 40 करोड लोग ऐसे हैं और उनको देने का परवधान हमारी पार्टी करेगी 14 करोड ऐसे लोग हैं जिनको आज भी भोजन नहीं मिल रहा है ये खाद अपुर्ति श्रुक्षा बिलकौन लेका था Congress Party लेका थी जिसका ये टंडोरा पीट रहे है सुनिया गांदी जी की सोस थी Right to Education जो है वो उनकी सोस थी और Modi जी ने जो Working Committee ने जो फैंसल लिया था उसको Modi गोवर्मेंट ने कहा कि हम Cass Census नहीं करवाएंगे उसके बारे में इन्होंने Cass Census के बारे में बिल्कु खामोच बैठे हुए है आज तक Cass Census जो 2021 में होना था वो क्यों नहीं किया इन लोगों ने फिर जब इन्होंने ये Bill Pass किया इन्होंने Bill Pass कि कल हमने एक हमने कल Memorandum दिया राश्पती को जिसमें हमने बकाइदा ये कहा है कि 1989 में ये को VPC ने के अवल गोष्णा की थी Mandal Commission की और 1989 में 33% Reservation पंचैती राद में लाने का काम किया तो Congress Party नहीं किया उस वक्ट भी जो है ये Bill रास्थभा में रह गया था पास होता हुआ साथ वोटों की वज़े से इसलिए नहीं हो पाया वरना तो इंडेडूस हो ही गया था राजिव गांदी के समय में और जो आरक्षन है Reservation है हमने अभी जो इन्होंने बिल पास किया Congress ने रोड़ा इवन तमाम विपक्षने यूनवेन एन मसली जो है ये बिल पास किया और कहा कि 33 परसंद अरक्षन मिलना चाहिए और अनेको एमेंडमेंडमेंड लेके आए DM के ने दिया Congress Party से राउल गांदी जी ने सुनिया गांदी जी ने मलिका अरजुन खड़गे जी ने और फ्लोर अब दी हाउस पे समाजवादी Party से आपके अपना दल जो इनका खुद का घटक है उसनों ने ये मांग उठाई कि आप हमने बिल पास कर दिया है लेकिन आप एमेंडमेंडमेंड लेके आएं कि SC, ST, OVC, मैनिर्टी महिलाओं को आप अरक्षन दें अगर आप अरक्षन नहीं दे रहे हैं तो आप ये एक सबसे बड़ा गुना है कि आप देश की जो 80% अबादी है जो महिलाएं राजनितिक रूप से समाजिक रूप से आर्थिक रूप से जनल कैटिगरी की महिलाओं का मकाबला नहीं कर सकती है उन लोगों को आप जगे दो, आरक्षन दो कोटे के अंदर कोटा दो इन्होंने SC-ST को जो आरक्षन दिया है जो SC-ST की जो MPs बनते हो वहाँ दिया है लेकिन जो 30% जो आरक्षन दिया है उसमें सारा जनल कर दिया इन्हीं बैकडूर एंट्री से संग, जो संग की जो सोच है, उसको इंप्लिमेंट किया है हमने राश्पति जी को यह दिखा है कि साब जो है आप इसके बारे में विचार करें और जितनी भी हमारी OBC-ST, ST मारेंडरी की महलाएं इनको जो है आप निर्देश दें परदान मंतरी को कि वो जो है लागू करें ताकि हमारी जो महलाएं हैं तेखिए इससे लाब क्या होगा लाब क्या होगा लाब यह होगा कि जो मैं आपको बताना चाहरा था मैं अगर हम कास सेंसेस कर लेते हैं तो जो सबसे गरीब तबका है उसके लिए पॉलसिज नहीं बनेंगी उनके लिए एजुकेशन के अंदर स्कॉलर्शिप का प्रवधान कर सकते हैं उनके लिए मकान मनाने की बात हम कर सकते हैं जिनका हमें पता है कच्ची मकान उनके लिए पके मकान का बजट हम प्रविजन कर सकते हैं कास सेंसेस केवल जातिगत जनगरना की बात नहीं है कि क्रिमिलेर कर दिया, उसमें सेलरी भी डाल दी, सेलरी भी डाल दी, और जो इंकम है, क्लास फोर की इंपलोई, वो भी डाल दिया, तो आप मुझे पताएं, क्लास फोर के बच्चे को क्या आरक्षन मिल जाएगा, हर्याना में तो क्लर के बच्चे को भी क्या आरक्षन नहीं मिलेगा तो Hirakshorang consist director को मिलेगा उचन के अर्श्राप किसको मिलेगा वो जरनल करटेक को मिलेगा कक्यूंकि वो सी्टे बनेंगी नी वो जरनल करटेक को दे तो जिस तरीके से ये लोग काले कर रहे हैं यूँठ जो तमाम राज्ये हैं तो हमारा जो मामला जो है दो हजार दस के अंदर भी राजसभा में बिल हमारा पास हो गया था जिसके मैंने पहले आपको बताया आज भी हम लोग जो है विंती करना चाहते हैं परधान मंत्री जी से यह आप ना कहें कि बिहार में जो कासेंस हुआ है एक बहुत बड़ा पाप हुआ है कि बाप नहीं हुआ है यह पुन्य का काम हुआ है जो गरीवर के लोग है जो वंचित समाज है जो बहुजन समाज है SCST OBC मायनटी के लोगों के फाइदे के लिए कारे किया है प्राइविट सेक्टर में भी हमारा जो रायपूर का जो अदिवेशन हुआ था हमने यह भी कहा था कि प्राइविट सेक्टर में भी हम आरक्षन का परोधान करेंगे क्योंकि यह निजिगन करे जा रहे हैं रेलव काइदा यह कहके कि हम निजी छेतर में भी और हायर एजुकेशन में भी और महिला अरक्षन में भी हम लोग यह लागू करेंगे यह मैंने आप लोगों से कहना था और हमने अपनी जो पार्टी के जो पोस्ट है उसमें भी 50% पोस्ट हमने SCST OBC मायनटी के लोगों के लिए रखा है यह मैंने आप लोगों से बात कहनी थी बाकी अगर कोई बात अगर आप कोई कोई पूशना चाहते हैं यह आपको कोई शंका अगर मैंने कोई ऐसी बात कही हूँ जो गरीब वन्चित समाज बहुजन समाज के लोगों के बारह में राउल जीन दो ब brought in यह पताया है ना प्रफेसर हैं, ना हमाएं इंडस्ट्री में जो हमारे जो ना हमारा डिपार्ट, OBC गालग डिपार्टमेंट है, OBC के लोगों को इन्होंने केवल जैसे हाथी के दान दिखाने होड़े दूसरे होते हैं, खाने होड़े दूसरे होते हैं, वो आल कर रखा है, उसमें Central Election Committee मे Center Parliament Board में चेरे दिखा देते हैं, OBC के उनके लिए करते कुछ नहीं है, मैं यह कहना था, बाकि आपने कोई बात पूछ नहीं हैं, बता दीजिए, यह कहा कि हमारी पार्टी ने 50% आरच्छन पार्टी के अंदर करने के लिए कहा है, तो अब जिस तरीके से आपकी उच्छाद कार समित्य है, CWC, उसमें क्या 27% OBC का आरच्छन अलागू हो गया, या नहीं सर? जो हमारी Working Committee बनी है, उसमें हमारे जो OBC की जो संख्या है, और SC, ST, Minority अगर आप देखेंगे, तो तकरीपन जो है, it is 50% जो आपके अभी Working Committee बनी है, उसमें अगर SC, ST, OBC, Minority, हो सकता, एक दो परसंट की कमी पेश ही रहेगी हो, लेकिन इदिस टचेंग 50% सर, आपके पार्टी के बड़े नेता हैं, अभी शेक मनु सिंग भी, उन्होंने ट्वीट करके कहा है, अभी शेक मनु सिंग भी, डॉक्टर, क्या वोला है? उन्होंने लिखा है कि, Equality of Opportunity is Never the Same as Equality of Outcomes, पीपर इंडोसिंग जितनी आबादी उतना हाओ, जो बात सिंग जी कहेंगे, वो कोई पार्टी की लाइन नहीं है, पार्टी की हर्चे कोई हटकर कोई बात कहता है, तो उसका जवाब मैं नहीं दूँगा, हमारी लाइन ये नहीं है, हमारी लाइन ये ह गरीब वन्चित बहुजन समाज को आर्थिक समाजिक लाब दिया जाए, कैप्टन साब, कैप्टन साब इस तरफ, इस तरफ, कैप्टन साब, सर, पीम मोदी ने कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी हिंदूों को बाटना चाहती है, और देश में मातर एक जाती है, वो है गरीब क कि जाती है, आप मुझे पता हैं, ये कह रहे थे कि जो का सेंसर्स जो हम करेंगे दो जार उन अतिस में, दो जार पचीस में हम का सेंसर्स कराएंगे, तो क्या उनका भी उदेश यही है, कि हिंदू समाज को बाटना, उसका जवाब प्रधानमंतिरी दे दे दें, अगर का से दो जार पचीस में कहते हैं कि वो, हमने वो भी जुमला था एक, अगर वो जुमला है, इसका मतल बाटना भाटना भी है, जो उनकी सोच है, हमारी सोच नहीं है, हमारी सोच है, जो वंचीस समाज और भौजन समाज के लोग हैं, उनको अधिकार देना, थेंक्यू,